हर हर महादेव। मित्रों, हरियाली तीज क्यों मनाई जाती है और ये कब है? आज हम यहाँ इसके शुभ मुहूर्त और पूजा विधि के बारे की जानकारी बताने जा रहे हैं। हरियाली तीज का उत्सव श्रावण मास में शुक्ल पक्ष तृतीया को मनाया जाता है। यह उत्सव महिलाओं का उत्सव होता है। सुहागन स्त्रियों के लिए यह व्रत काफ़ी महत्व रखता है। आस्था, उमंग, सौंदर्य और प्रेम का यह उत्सव शिव पार्वती के पुनर्मिलन के उपलक्ष्य में मनाया जाता है। चारों तरफ हरियाली होने के कारण इसे हरियाली तीज कहते हैं। इस दिन महिलाएँ पूरा दिन बिना भोजन और जल ग्रहण किए हुए रहती हैं और दूसरे दिन सुबह स्नान और पूजा के बाद ही व्रत का पारण करती हैं। हरियाली तीज का शुभ मुहूर्त 11 अगस्त दिन बुधवार सन 2021 को है। इसके पूजा की विधि मिट्टी में गंगा जल मिलाकर शिवलिंग, भगवान गणेश और माता पार्वती की प्रतिमा बनाई जाती है और इसे चौकी पर स्थापित करके मिट्टी की प्रतिमा बनाने के बाद देवताओं का आवाहन करते हुए पूजन विधि से इनकी पूजा की जाती है। यह पूजा रात भर चलती है। यह त्यौहार सुहागिन महिलाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण माना गया है। इस दिन महिलाएँ अपने पति की लंबी उम्र के लिए निर्जला व्रत रखती हैं। हर वर्ष हरियाली तीज सावन महीने के शुक्ल पक्ष की तृतीया को मनाया जाता है। इस साल हरियाली तीज का त्यौहार 11 अगस्त 2021 को मनाया जाएगा। इस दिन सुहागिन महिलाएँ अपने पति की लंबी उम्र के लिए व्रत रखती हैं। महिलाएँ इस दिन अपने पति की लंबी उम्र के लिए निर्जला व्रत रखती हैं। हरियाली तीज का शुभ मुहूर्त श्रावण मास के शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को 10 अगस्त यानी 10 अगस्त मंगलवार को शाम छः बजकर ग्यारह मिनट से शुरू होता है और ये बुधवार यानी 11 अगस्त को शाम को चार बजकर छप्पन मिनट पर समाप्त होता है। इसकी पूजा रात भर चलती है। हरियाली तीज के दिन महिलाएँ सुबह उठकर स्नान करती हैं और नए वस्त्र पहनकर हाथों में मेहंदी और सोलहों श्रृंगार करके सजती हैं। हरियाली तीज के दिन हरी चूड़ियाँ, हरे वस्त्र, सोलह श्रृंगार और मेहंदी लगाने का विशेष महत्व है। हरियाली तीज के मौके पर नवविवाहित लड़की को मायके बुलाया जाता है। परंपरा के अनुसार लड़की के ससुराल से मिठाई, वस्त्र और गहने आते हैं। इस दिन महिलाएँ मिट्टी से शिव और पार्वती की मूर्ति बनाकर पूजा करती हैं।
सुहागिन महिलाओं के लिए ये व्रत बहुत महत्वपूर्ण होता है। हरियाली तीज के खास मौके पर महिलाएं झूला झूलती हैं और सावन के गीत गाती हैं। पौराणिक कथाओं के अनुसार माता पार्वती ने भगवान शिव को पाने के लिए कठोर तपस्या की थी। उनका कठोर तप देखकर भोलेनाथ प्रसन्न हो जाते हैं और हरियाली तीज के दिन माता पार्वती को पत्नी के रूप में स्वीकार कर लेते हैं। इस व्रत को करने से सुहागिन महिलाओं को अखंड सौभाग्यवती होने का आशीर्वाद मिलता है। तो मेरे मित्रों, ये हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में अवश्य बताएं। और हमारे इस चैनल को अभी तक जिन लोगों ने सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद मित्रों।